नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel पशुधन किसान में पुनः स्वागत है और हमेशा की तरह आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। और आज जिस टॉपिक पे मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आया हूँ वह बकरी पालन पर आधारित है, जिसमें मैं आज आप लोगों को बकरियों में होने वाले सर्दी, खांसी और बुखार से संबंधित जानकारियाँ बतलाने वाला हूँ। तो यदि आप बकरी पालक हैं तो प्लीज़ वीडियो के आखिरी तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि आप इस वीडियो के माध्यम से बकरियों में होने वाली इस तरह की सभी प्रकार की परेशानियों से संबंधित जानकारियाँ अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्रिप्शन पर कोई चार्जेस नहीं है, बिल्कुल ही फ्री है। साथ ही साथ बेल आइकन का जो बटन है उसे भी दबा दीजिएगा, ताकि जैसा ही कोई नया मैं वीडियो लेकर आऊँ आप लोगों के लिए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे देख करके उसका बेनिफिट ले सकें। तो दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं कि ये जो सर्दी, खांसी और बुखार की परेशानी है वह बकरियों में किस तरह के लक्षण लेकर आती है। तो सर्दी, खांसी और बुखार के लक्षण जो होते हैं वो सामान्यतः जैसे नॉर्मल सर्दी खांसी में हमको देखने को मिलते हैं इंसानों में, उसी तरह के लक्षण बकरियों में भी देखने को मिलते हैं। इनके जो नाक होते हैं उनमें म्यूकस आ जाता है और वह बंद हो जाता है, जिसके कारण से उन्हें सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है और वो मुंह खोल करके सांस लेना चालू करते हैं, जिसके कारण से इन्फेक्शन काफ़ी बढ़ जाता है और इसमें मोर्टेलिटी हमको देखने को मिलता है। यह जो पशुपालक था इसके यहाँ कुल अस्सी बकरियाँ थीं, जिनमें से तीस से चालीस बकरियाँ इस बीमारी के कारण से ख़त्म हो चुकी हैं और मृत्यु हो चुका है उनका। अभी तीस से चालीस बकरियाँ आपको दिखाई दे रही हैं। यह चार दिन के ट्रीटमेंट के बाद की स्थिति है। अभी भी इसमें से आपको पाँच से सात बकरियों में नाक से म्यूकस आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यह जो सर्दी खांसी की जो बीमारी होती है बकरियों में, उसके कारण से इनमें फीवर भी देखने को मिलता है और अगर इनमें सही से इसका इलाज ना किया जाए तो यह जो सर्दी खांसी है वह निमोनिया में चेंज हो जाता है और जिसके कारण से मोर्टेलिटी जो है बहुत ज़्यादा होती है और एक बार अगर वह निमोनिया में कन्वर्ट हो जाए तो फिर उसे बचा पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, आपको बहुत ही सावधानी बरतनी है इस दरमियान। तो जैसे ही आपके अपने बकरियों में जिसमें भी सर्दी खांसी के लक्षण दिखाई दें और इस तरह के नाक से म्यूकस आता हुआ दिखाई दे, जैसा कि अभी आपको इस बकरी में दिखाई दे रहा है, तो आपको तुरंत उस बकरी को अन्य बकरियों के झुंड से उसे आइसोलेट कर देना है, अलग कर देना है। क्योंकि जो मोड ऑफ ट्रांजेक्शन होता है, अर्थात एक बकरी से दूसरे बकरी में बीमारी के फैलाव का जो माध्यम होता है वह इसी तरह से होता है, जैसा कि आप देख रहे हो, एक बकरी का भी जो म्यूकस है नाक से, अगर वह नीचे गिरा और यहीं पर बगल में दूसरी बकरी है, उसे आकर उसने उसने चाट लिया या फिर उसे उसके संपर्क में आया, उसके शरीर पे वह पड़ गया म्यूकस, तो उस दरमियान जो इन्फेक्शन है वह दूसरे बकरियों में ट्रांसमिट हो जाता है और वह दूसरे से तीसरे होते हुए सारे बकरियों में फैल जाता है। चूँकि बाड़ा छोटा होता है, इसके कारण से इन्फेक्शन जो है बहुत जल्दी फैलता है। तो यदि आप बकरियों में जैसे ही आपको सिम्टम्स दिखाई दे कि उसके नाक से पानी आ रहा है या गाढ़ा स्राव टाइप का आपको कुछ चीज़ निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, उसे तुरंत ही आइसोलेट करके अलग कर देना है ताकि उसमें जो बीमारी का फैलाव है वह ना हो पाए और बाकी बकरियाँ जो हैं वह सुरक्षित रह सकें। तो दोस्तों, ये तो उसमें जो हमको लक्षण दिखाई देते हैं वे हैं। यदि आपका जो बकरी है उसमें इन्फेक्शन फैल चुके हैं और सारी बकरियां जो हैं वह सर्दी और खांसी से ग्रसित हो चुके हैं, उस स्थिति में आपको डॉक्टरी इलाज की भी आपके बकरियों को डॉक्टरी इलाज की सख्त ज़रूरत रहेगी। आप उसमें कोताही बिल्कुल मत बरतिएगा, क्योंकि जो सर्दी खांसी है वह बहुत ही ख़तरनाक रूप ले लेता है थोड़े दिनों के पश्चात और बकरियां मरने लग जाती हैं। इसलिए आपको जैसे ही पता चले कि सर्दी खांसी और बुखार आपके बकरियों में दिखाई दे रहे हैं, आप तुरंत डॉक्टर की सहायता से उसका इलाज ज़रूर कराएं। इसमें आप broad-spectrum antibiotic की दवाइयाँ का यूज़ करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। Broad-spectrum antibiotic में आप oxytetracycline की जो दवाइयाँ हैं और ampicillin cloxacillin ग्रुप की जो दवाइयाँ हैं और morbofloxacin ग्रुप की दवाई है और सेफ्ट्रियाक्सोन ग्रुप की दवाइयाँ हैं, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जो मैं यूज़ करता हूँ जिसमें मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है वह सेफ्टियोफर ग्रुप की दवाइयाँ हैं और इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मुझे देखने को मिलता है। तो आप अगर अगर थोड़ी सी दवाई का रेट पर कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं तो आपको यह जो दवाई है वह ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। सेफ्टियोफर टेजोबैक्टम कॉम्बिनेशन की जो दवाई है उसे चार से पाँच दिन तक आप लगवाइए। इसके साथ साथ डेक्सोना और मेलोनेक्स और पैरासीटामॉल कंपोजिशन की दवाई भी आपको चार से पाँच दिन लगवानी है। जो बकरी है वह बकरियां जो हैं वह इन दवाइयों के इस्तेमाल से बहुत जल्दी रिकवरी करेंगी और इससे मोर्टेलिटी भी काफ़ी कम हो जाएगा। जो जहाँ पर 40 से 50 बकरियां ख़त्म होने वाली रहेंगी वहाँ से वहाँ पर आपको पाँच से दस बकरियों का ही लॉस होगा। तो इस तरह से आप अपने बकरियों को इस बीमारी से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसे लगा प्लीज़ लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ज़रूरतमंद किसानों के लिए यह वीडियो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।